एक नदी के किनारे दो पेड लगे थे उस रास्ते से एक चिढिया गुजरी और उसने पहले पेड से पूछा बारिश होने वाला है क्या मैं और मेरे बच्चे तुम्हारी टहनी में घोंसला बना कर रह सकते हैं लेकिन उस पेड ने मना कर दिया चिढिया दूसरे पेड के पा पानी में बहता देखा तो उसने कहा, जब मैं और मेरे बच्चे तुम्हारी शरन में रहने के लिए आए थे तो तुम्ने मना कर दिया था, अब देखो, तुम्हें तुम्हारे उसी रूखे बरताव की सजा मिल रही है पेड में मुसकुराते हुए उत्तर दिया मैं जानता था कि मेरी जड़े कमजोर है और मैं इस बारिश में टिक नहीं पाऊंगा मैं तुम्हारी और तुम्हारे बच्चों की जान खत्रे में नहीं डालना चाहता मना करने के लिए मुझे ख्षमा कर दो और ये कहते कहते पेड़ पानी में बह गया निशकर्श किसी के अहंकार को उसकी कठोरता न समझे क्या पता उसके इसी अहंकार से आपका भला हो